नमस्कार किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, जब आप अपने फसल के ऊपर प्रिवेंटिव में शेड्यूल का इस्तेमाल करते हो, कई सारी दवाइयों का इस्तेमाल करते हो, कई महंगे महंगे वाली भी दवाइयाँ उसमें होती है और फिर भी आपके शेड्यूल में इतना सब होने के बाद जब आपके फसल पर कोई रोग या फिर कोई कीटक का अटैक हो जाता है, तब आपके मन में आता है कि भाई मैंने इतनी सारी दवाइयाँ डाल तो दी लेकिन उसके रिजल्ट क्यों नहीं आए। तो इसी सवाल का जवाब पाने के लिए बनाया आज का ये वीडियो। तो बने रहे हमारे साथ वीडियो के अंत तक। मैं हूं दिव्यराज और आप देख रहे हो निर्माता। चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। तो दोस्तों, आप जितनी भी पेस्टिसाइड छिड़काव करते हो और उसके बाद आपको अगर रिजल्ट नहीं मिलता है तो उसके पीछे कई कारण हो सकते हैं। तो उनमें से कुछ गिने चुने कारणों के जो प्रमुख कारण है उनके बारे में आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो पहले हम बात करेंगे पीएच और टीडीएस के कारण अगर आपके फसल में रिजल्ट नहीं आ रहे तो उसके लिए क्या करना चाहिए और पीएच कैसे कम ज़्यादा होता है, टीडीएस कैसे होता है। तो भाई पीएच कम ज़्यादा होने के आप देखो भाई आपका पानी अच्छा है, आ, मतलब साढ़े सात सात का पीएच है आपके पानी का, और फिर भी क्या होता है कई बार आपके स्टोर टैंक में वो पानी होने से क्या होता है बहता हुआ पानी का पीएच सात रहता है, ये आपने तो सीख लिया है। लेकिन जब पानी स्टोर टैंक में बोरवेल में एक जगह पे ज़्यादा दिनों तक इकट्ठा रहता है तब उस पानी का पीएच अपने आप बढ़ जाता है, और उस पानी का अगर पीएच बढ़ गया तो बढ़े हुए पीएच के पानी में भी आपकी दवाइयाँ अच्छी तरीके से रिजल्ट नहीं दिखाती है। और रही बात टीडीएस की, टीडीएस यानी कि आपको पता है टोटल डिजोल्व सॉल्ट होते हैं। तो ये जो आपके क्षार होते हैं वो क्षार आपके पानी में अगर हद से ज़्यादा होते हैं तब भी आपके जो दवाई है वो रिजल्ट नहीं दिखा पाती, क्योंकि टीडीएस ज़्यादा है। तो टीडीएस आपको अगर कम करना है तो उसके लिए बड़े बड़े वाले फिल्टर बिठवाने पड़ते हैं, तो वो कीमतों में बहुत ज़्यादा महंगे जाते हैं। तो टीडीएस को फिल्टर बिठवाने से अच्छा है कि आप कोई अच्छे वाला यानी कि कम टीडीएस वाला पानी अगर आपको छिड़काव के लिए मिलता है तो आप उसी का एक नियोजन कर ले, तो आपका ये जो प्रॉब्लम है ये टीडीएस वाला वो भी सॉल्व हो जाएगा। और रही बात अगर आपके पानी का पीएच बढ़ चुका है तो आप किसी भी दवाइयों के साथ यानी कि साइट्रिक एसिड हो गया, यूरिया फॉस्फेट हो गया या फिर आप फॉस्फोरिक एसिड हो गया, तो इन जैसी दवाइयों के ज़रिए आप पानी का पीएच कम करके आपकी जो बाकी की दवाई है वो उसके बाद डाल के आप उस पानी में से भी आप अपने फसल में दवाइयों के अच्छे रिजल्ट पा सकते हो। तो दोस्तों कई बार क्या होता है हम अच्छी अच्छी दवाइयाँ डालते हैं लेकिन हार्मोन भी डालते हैं, खासकर ये प्लांट हार्मोन के बारे में ज़्यादा होता है। तो क्या क्या होता है कि आप जब कोई दवाई डालते हो और उसका कोई रिजल्ट ही आपको दिखाई नहीं देता, यानी कि आपने जिब्रेलिक एसिड डाल दिया या फिर आपने गोदरेज का डबल डाल डाल दिया और इतनी बढ़िया वाली दवाइयाँ डालने के बाद भी आपको अगर रिजल्ट नहीं मिलता है तो आप तब आप सोचते हो कि भाई दवाइयों का रिजल्ट क्यों नहीं आया।
तो ऐसी सिचुएशन में क्या होता है, आपके फसल में स्टोरेज कम होता है और कुछ कुछ दवाइयाँ क्या होती है फसल के स्टोरेज के ऊपर डिपेंड करती है कि वो कितना आपको रिजल्ट देता है। तो फसल में ही स्टोरेज नहीं रहेगा तो आपकी दवाइयाँ कहाँ से आपको रिजल्ट देने वाली। तो ये भी एक बात हो सकती है कि भाई आपकी फसल अगर कमज़ोर है, सशक्त नहीं है, अशक्त है, बहुत ही कमज़ोर वाली आपकी फसल है, उसमें कुछ भी स्टोरेज नहीं है, तो ऐसी सिचुएशन में भी आपकी दवाइयाँ कुछ ज़्यादा रिजल्ट आपको नहीं दिखाती है। तो आपको ये तय कर लेना चाहिए या फिर एक कंफर्म कर लेना चाहिए या फिर आपको कोई ऐसी दवाइयों का इस्तेमाल करने से पहले आपके फसल में स्टोरेज बढ़ा लेना चाहिए। तो स्टोरेज कैसे बढ़ाना है तो इसके बारे में आपको वीडियो चाहिए तो मेरे को comment में ज़रूर बताना। तो दोस्तों टेम्परेचर के कारण भी आपकी दवाइयाँ आपको रिजल्ट नहीं दिखाती है, क्योंकि आइडियल टेम्परेचर तो हर एक खे, एक के खेत में नहीं होता है, मेंटेन तो नहीं हो सकता, क्योंकि माइक्रो क्लाइमेट हर एक जगह अलग-अलग होता है। तो माइक्रो क्लाइमेट को तो हम कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन क्या होता है अब देखो गर्मियों के दिनों में हद से ज़्यादा टेम्परेचर होता है, ठंड के दिनों में हद से कम टेम्परेचर होता है। तो इसकी वजह से क्या होता है, आपकी दवाइयाँ अच्छी तरीके से रिजल्ट नहीं दिखाती है। बहुत सारी दवाइयाँ ऐसी है कि जो ज़्यादा कम टेम्परेचर और ज़्यादा हाई टेम्परेचर पे उनका रिज़ल्ट नहीं आता है, खासकर ये कीटनाशक में ज़्यादा आपको दिखाई देता है। तो ऐसे सिचुएशन में आपको टेम्परेचर को कंसीडर करते हुए, ध्यान में रखते हुए दवाइयों का चुनाव करना पड़ता है। यही इसका एक सोल्यूशन आपको मिलता है। तो दोस्तों कई बार क्या होता है, हम सब मेंटेन करते हैं, पीएच भी कर लिया, हमारे फसल में कोई वीकनेस भी नहीं है, टेम्परेचर भी हमने अच्छे तरीके से अब हमें पता है कि भाई अच्छा टेम्परेचर रिजल्ट तो आ जाएगा, सब तरीक़ों से हम सब अच्छी बातें करके भी हमें दवाइयों के रिजल्ट नहीं मिलते। तो ऐसी सिचुएशन में वो डुप्लीकेट रहने की भी संभावना ज़्यादा बढ़ती है। तो ये डुप्लीकेट आप कैसे पहचान सकते हो? तो डुप्लीकेट को पहचानने में आपको आसान बात है कि भाई जितना भी सस्ता वाला प्रोडक्ट है उसमें डुप्लीकेट नहीं होता है, क्योंकि दो चार पैसों के लिए कोई डुप्लीकेट नहीं करता है, इतना बड़ा रिस्क नहीं उठाता है। महंगी वाली दवाइयों में ही डुप्लीकेट होता है। तो महंगी वाली दवाइयाँ अगर आपको हद से ज़्यादा अगर सस्ती मिलने लगे तो समझ जाना कि भाई यहाँ पे तो कुछ दाल में काला है। तो ऐसी सिचुएशन में आपको क्या करना चाहिए कि भाई डुप्लीकेट वाली दवाइयों से बचने के लिए आपको जो भी आप दवाइयाँ खरीदते हैं तो उसके साथ आपको बिल भी लेना चाहिए। बिल लेने के बाद डुप्लीकेट दवाइयाँ आप तक नहीं पहुँच सकती, तो बिल बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों कई बार क्या होता है, हमारी दवाइयों का रिजल्ट ना आने का कारण हमारा गलत कॉम्बिनेशन होता है। गलत कॉम्बिनेशन आपको उदाहरण के लिए बता दूं तो यदि आप कॉन्टाप कोमान और जिब्रेलिक एसिड का इस्तेमाल करते हैं या फिर आप कॉपर और जिब्रेलिक एसिड का इस्तेमाल करते हैं तो आपको कॉपर के रिजल्ट तो मिल जाएंगे, लेकिन जिब्रेलिक एसिड के रिजल्ट नहीं मिलेंगे। क्यों नहीं मिलेंगे? क्योंकि जिब्रेलिक एसिड को कॉपर और कॉन्टाप दबाने का काम करता है, उसके रिजल्ट ही नहीं आने देता है। तो नाइट्रोजन के भी रिजल्ट आपका कॉन्टाप और कॉपर दबा देता है। तो ऐसी कुछ दवाइयाँ होती है, ऐसे कुछ रॉन्ग कॉम्बिनेशन होते हैं जो आप इस्तेमाल करके बैठते हैं और आप फिर से सोचने में पड़ जाते हो कि भाई मैंने तो इतना बढ़िया कॉम्बिनेशन डाल दिया और फिर भी मेरे को रिजल्ट क्यों नहीं आ रहे। तो रॉन्ग कॉम्बिनेशन के यानी कि गलत कॉम्बिनेशन की वजह से भी आपके फसलों में जो रिज़ल्ट है दवाइयों के वो भी ना आने के कारण बन सकता है। तो ऐसे सिचुएशन में आपको क्या करना चाहिए, आप जो कॉम्बिनेशन डाल रहे हैं वो सही है या फिर गलत है, ये आपको कंफर्म कर लेना चाहिए। दोस्तों कई बार क्या होता है कि आप दवा या छिड़काव तो कर देते हो, सही मतलब ओरिजिनल दवाई होती है, सब तरीके से आपने सब संभाला होता है, दवाइयाँ भी अच्छा डोज भी लेते हो, लेकिन क्या होता है जब आप उसका छिड़काव करते हो तो आपका नोज़ल ख़राब होने से या फिर आपके कुछ गलत प्रैक्टिसेस के कारण या फिर ज़ोर से हवा चलने के कारण आपका कवरेज अच्छे से नहीं हो, हो पाता है। कवरेज यानी कि आपकी जो दवाई है वो जब आप छिड़काव करते हैं वो फसल के ऊपर अच्छी तरह से चारों चारों कोने में फैल नहीं पाती, तो उसके कारण क्या होता है आपका कवरेज ठीक ना होने के कारण आपको उन दवाइयों का रिजल्ट आपको अच्छी तरीके से नहीं मिलता है। कई कई जगह ज़्यादा हद से ज़्यादा दवाई उड़ने के कारण आपके फसल में स्कॉर्चिंग भी दिखती है और कई जगह तो आपको रिजल्ट भी नहीं दिखता है। तो ऐसी सिचुएशन हो जाती है जब आपका कवरेज ख़राब होता है। तो आपको एक बात ध्यान में लेना है कि आपको अगर दवाइयों के रिजल्ट नहीं आ रहे तो आपका कवरेज ठीक से हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है, इसके ऊपर भी आपको ध्यान देना चाहिए। दोस्तों कई बार क्या होता है कि आप गलती से या फिर दुकानदार की गलती से या फिर आपकी गलती से क्या होता है, आप एक्सपायरी वाली दवाइयों का इस्तेमाल कर बैठते हैं और उससे भी आपको जो रिज़ल्ट है उन दवाइयों के वो नहीं मिलते। क्या होता है कि एक्सपायरी वाली जो दवाइयाँ होती है, लिक्विड फार्मूलेशन हो तो वो जल्द से जल्द उसका पावर खो देता है, पाउडर फार्मूलेशन हो तो भाई लंबे समय तक तो उसका पावर टिका हुआ होता है। तो ऐसी एक्सपायरी वाली दवाइयाँ अगर आप इस्तेमाल करते हैं, गलती से करते हो या फिर कुछ कुछ किसान तो ऐसी कि भाई एक्सपायरी वाली दवाइयाँ ही इस्तेमाल करते हैं, लेकिन भाई उसका भी इस्तेमाल करने का एक तरीका होता है। लेकिन ज़्यादातर मेरी सलाह मानो तो एक्सपायरी वाली जो जो दवाइयाँ होती है उसका इस्तेमाल नहीं करें तो अच्छा है, जिससे क्या होगा आपके फसल में आपकी दवाइयों के जो रिज़ल्ट है वो आपको समय पर और अच्छे मिल सके। तो दोस्तों कई बार क्या होता है कि आप सही तर, सही तरीके से सब बातें संभाल तो लेते हो, लेकिन फिर भी आपके फसल में आपको रिज़ल्ट नहीं मिलते। रिज़ल्ट ना मिलने के कारण आपका रॉन्ग ट्रीटमेंट भी हो सकता है। रॉन्ग ट्रीटमेंट यानी कि क्या, आपका सर दुख रहा है और आपकी जो मलम पट्टी वो आपके घुटने को हो रही है। तो ये बात हंसी मजाक की नहीं है, लेकिन आप समझ लो कि भाई आप गलत जगह ट्रीटमेंट करते हो तो उसका भी रिज़ल्ट नहीं आएगा। क्योंकि देखो भाई कई लोगों को ब्लाइट भी समझ में नहीं आता, आपको अर्ली ब्लाइट सामने दिख रहा है और आप दवाइयाँ कौन सी डाल रहे हो, लेट ब्लाइट की। लेट ब्लाइट और बैक्टीरियल ब्लाइट में कुछ ज़्यादा अंतर नहीं पहचान करने में। तो भाई आप क्या करते हो, आप बैक्टीरियल ब्लाइट को आप लेट ब्लाइट समझ के उसके ऊपर ट्रीटमेंट करते रहोगे तो वो दवाइयाँ आपको कहाँ से रिजल्ट दिखाई दिखा देगी। तो आपको ये समझ में आना चाहिए कि भाई इसके ऊपर ये दवाई है, ये लेट ब्लाइट है तो इसके ऊपर लेट ब्लाइट वाली दवाई ही असर दिखाने वाली, ना कि आपके बैक्टीरियल ब्लाइट वाली। तो ये आपको बात अच्छे से समझ आनी चाहिए कि भाई दवाई कौन सी डालनी है और हमारा डिसीज़ कौन सा है, तो भी आपको आपकी दवाइयों का रिज़ल्ट आपके फसल में अच्छी तरीके से मिल पाएगा।
तो दोस्तों, कई बार क्या होता है कि आप जो दवाइयाँ डालते हो लगातार एक के दिन, एक दिन बाद एक दिन के इंटरवल में, एक दिन के गैप में आप जो दवाइयों का छिड़काव करते हो, तो कई बार क्या होता है कि आप जो दवाइयाँ डालते हो तो उसमें आपको एक लगता है कि भाई इन दवाइयों का रिजल्ट नहीं आ रहा है, कुछ दवाइयों का आ रहा है। तो ऐसा होने का कारण आपके जो दो दवाइयों में जो अंतराल है वो भी हो सकता है, क्योंकि कुछ दवाइयाँ कुछ दवाइयों को काम नहीं करने देती। जैसे कि मैंने कॉपर और जिब्रेलिक एसिड का कॉम्बिनेशन में बताया, वैसे ही आपका अगर वो आगे पीछे भी जाता है, यानी कि पहले दिन आपका कॉन्टाप और कुमान गया और दूसरे तीसरे दिन आप जिब्रेलिक एसिड का इस्तेमाल कर रहे हो, तब भी आपको रिजल्ट नहीं आएंगे। आपने पहले दिन कॉपर का इस्तेमाल कर लिया, कोई भी कॉपर हो, सी ओ सी हो या आपका कोसाइड हो या फिर कोई भी कॉपर हो, तो वो चिलेटेड कॉपर हो, तो वो उसके बाद अगर दो दिन बाद अगर आप एलियट का स्प्रे करते हो तब भी आपको एलियट के अच्छे तरीके से रिजल्ट नहीं आएंगे। तो ये सब बातें आपके मायने रखती है कि आपको दो स्प्रेइंग में कितना गैप रखना है। तो ये अगर जानकारी, अभी खास बात बाकी है, लेकिन अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगती हो तो भाई दिल से लाइक भी करिएगा, और जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है भाई जल्द से जल्द सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, अगर आप दिल से अगर हमें सपोर्ट करना चाहिए तो चाहते हो तो भाई ज़्यादा से ज़्यादा दबा के शेयर करना। तो आज की खास बात में हम आपको ये बताने वाले कि टाइमिंग जो होता है आपके स्प्रेइंग का वो भी बहुत ही अहम होता है, यानी कि सुबह को स्प्रे करें, दोपहर को स्प्रे करें या शाम को स्प्रे करें। कई बार क्या होता है, शाम को रिजल्ट देने वाली दवाइयाँ आप सुबह छिड़काव करते हो और सुबह को रिजल्ट देने वाली दवाइयाँ आप शाम को छिड़काव करते हैं, तो इससे आपको रिजल्ट नहीं आते। तो ये टाइमिंग भी बहुत ज़रूरी हो जाता है, इसलिए मैंने इस टॉपिक को आज के खास बात में लिया है। तो आप कितना भी कर ले, अब टाइमिंग जो आपका स्प्रेइंग जो टाइमिंग है वो भी बहुत ही मायने रखता है। तो स्प्रेइंग के टाइमिंग के बारे में आपको ज़्यादा डिटेल में अगर जानना है तो इस वाले वीडियो के ऊपर आप क्लिक करके वो वाली जानकारी पा सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।